हालो फ्रेंट्स वेलकम टू कार्गी क्लासेज डेट आज 24 सक्टूबर 2020 एक्स्पेंट पेज पे देख लेते हैं इंडियान एक्स्पेस के कौन से इंपोर्टन आर्टिकल सा आज गरपन डिसक्स करेंगे सबसे पहले आर्टिकल है यह वाला इक्वेशन ऑफ ओनियन प्राइस तो उस टाइम पे ओनियन की जो प्राइसेज अप्याज की जो भाव हैं किस तरीके से फ्लक्टूइट कर रहे हैं क्या इसकी वजह है और अब की बार एक अलगी एक्वेशन निकल के आ रही है जो आपन देखने की कोशिश करेंगे यहां पर कोविड-19 को कंटेन करने के लि तो आज के वल एक ही आर्टिकल डिसक्स करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं जैसा कि आपको पता है कि एक हफ़ते से भी कम टाइम रह गया है बिहार में इलक्शन होने से पहले और सेंटर ने अब फिर से स्टॉक लिमिट इंपोज कर दी है ओनियन्स पे जैसा कि आपको उस एक्ट को एमेंड करके पॉटेटो, एडिबल ओइल्स, पल्सिज, ओनियन्स इनको एक्स्क्लूड कर दिया गया था बट जैसा कि आपको पता है प्याज के भावव फिर से बढ़ चुके हैं और मुंबई में तो सो रुपे किलो तक बढ़ गया है इसलिए प्याज को फ पहले यह देखा जाएगा कि जो भी स्टॉक होल्डर है उसकी कितनी कैपसिटी है कितनी डिमांड है उसके अकोर्डिंग बट एक तो यह कि इंपोर्ट पहले से जो एक तरह की से रेस्ट्रिक्शन लगा दी थी कि अब इंडिया में प्याज इंपोर्ट नहीं होगा तो प् अच्छी अच्छी सरकारे प्याज की वज़े से गिर चुकी है ठीक है अब देख लेते हैं कि वज़े क्या है जिसकी जिसके कारण प्याज की प्राइस बढ़ गई है वह क्या है ऑगस्ट लास्ट वीक में आपको पता है खरीफ ओनियन की कटिंग होनी थी और वह भी नॉर थी कि जून-Jुलाई मैं सोविंग हो जाती है व्जाती है और मार्च की ठाइम हार्वेस्टिंग हो जाती है तो कहने का मतलब तीन सीजन हमारे यहां पर प्याज की होती है तो आप देख सकते हो कि अभी जो ऑक्टूबर में हार्वेस्ट जो होना थो जो अभी एंड अक्टूबर चल रहा है वो कहीं ना कहीं डिस्रप्शन में आगया रीजन बिंग कि नॉर्धन कर्नाटका में रेंफॉल जादा होना और महराष्ट्रा में जिन लोगों ने स्टॉकिंग की थी उनियन की उनकी स्टॉक में पड़े हुए प्याज खराब हो जाना क्योंकि मौश्चर की वज़े से प्याज जल्दी खरा हो गई यूज्वली देखा जाता है कि 30 से 40 परसेंट तक ही जितना स्टॉक किया गया उसका खराब होता है प्याज अब की बार 50 to 60 परसेंट प्याज खराब हो गया तो इसकी वज़े से आप भाव देखो चारों मेट्रो सेटीज में कितनी जादा है 58 97 83 80 बहुत महंगा हो तो इसमें पहली वज़े तो आपको क्लियर हो गई कि ज्यादा रेंफॉल होने की वज़े से प्याज में मॉस्चर की वज़े से खराबी हो गई दूसरा क्या हुआ कि लास्ट येर ऑनियन की प्राइस अच्छी खासी थी तो इस वज़े से किसानों को ये लगा कि अब की ब देखोगे ऑनियन का लॉस बहुत जादा हो गया तो ये दो में वज़े बताई जारी है एक तो है एक्सस में रेंफॉल होना और दूसरा होना यूरिया की जादा एप्लिकेशन इन दोनों की वज़े से प्याज खराब हो गया अब बात यह आती है कि गौर्मेंट ने कैसे रियक्त किया है तो गौर्मेंट का रियक्ट करने का तरीक आपको बताई दिया है जो पने अल्रेड डिसकस कर लिया कि जैसे कि अभी एग्रिकल्चर रिलेटेड जो भी रिफॉर्म्स लेकर किया एए थी गौर्मेंट तीन बिल्स के बेसिस में एक था एसेंचल स्टॉक कर सकते हो इकटा कर सकते हो दूसरा गौर्मेंट ने जो इंपोर्ट किया जाता है प्याज फॉर से फर इग्जैंपल अब मारे यहां पर इरान से प्याज इंपोर्ट किया जाता है तो इरान से प्याज आने पर आते आते हैं और मार्केट में जब पहुंसता है तो 40-45 किलो रुपीज पर किलोग्राम के इसाब से भी चले तो भी एक बार तो काम चल जाएगा तो कहने का मतलब इंपोर्ट को रिलेक्स कर दिया और साथ में जो स्टॉक लिमिट है वो इंपोज कर दी कि कैसे भी करके मार्किट में जो है प्याज की सप्लाई इंक्रीज हो वो बात अलग है कि इरान के प्याज में जो एक तीखापन होना चीए ठीक है वो कम होता है बट फिर भी वही बात है कि कैसे भी करके प्याज की सप्लाई एंशॉर की जा सके रही सही में इरान से आने वाले प्याज के डि कर देगा तो आप यह देख सकते हो कि प्याज का क्या सीजन है किस तरीके से चलता यह अपने डेटेल में देख लिया है हमारे यहां पर तीन सीजन में प्याज उगाया जाता है अलग-अलग रीजन्स में महाराश्ट्रा वाला जो प्याज होता है वो ऑक्टूबर के टाइम प्याता जो यहां पर आपने देखा वो कही ना कहीं और अगस्ट में हैक्स हैवी रेइनफोल की वजह से खराब हो गया ठीक है तो इस तरीके से यह पूरी एक्वेशन थी जो मैंने आपको समझा दिए आपको इतनी शॉटकट में समझ में आई होगी मैंने पूरा समरी दे इतने काम की नहीं है तो उसको आप देखना चाहो तो देख लो ना देखो तो कोई प्राब्लम नहीं है एक मोटी मोटी चीज मैंने आपको समझा दिया ठीक है तो चलिए थैंक्यू